हेलो फ्रेंड्स क्या नी स्टूडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो यह दिया भी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिये रेट कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना बिल्कुल न भूले तो दोस्तो आज के इस होता है और ऐसा क्यों और इसके क्या आपको फाइदे है तो दोस्तो दूद पीने को जो सबसे बहतर समय होता है वह होता है रात को सोने से पहले आप डिनर के कम से कम एक घंटे बाद हलका गुनगुना दूद पीने से ना केवल दिन भर की जो ठकान होती है दिन भर का तुकि दूद लेने से उसे पचाने में दिक्त होती है क्योंकि जो दूद होता है जिसे पचने में लंबा समय लगता है तो सुबह की समय आपको इसे पचाने में दिक्कत हो सकती है कई लोगों को इस से गैस की प्राबलम भी हो जाती है हाला कि बच्चे सुबह के समय भी दूद पी सकते हैं क्योंकि दिन भर वे एक्टिव रहते हैं खेल कूद में बिजी रहते हैं तो इससे उन्हें पचाने में किसी भी तरह की समस्या नहीं होती है लिकिन यदि आप एडल्ट हैं या फिर आप बुजर्ग हैं तो आप रात को सोने से पहले दूद पीए तो यह आप लिए ज़्यादा फायदे मंद होता है दूद को आसानी से पचाने में मदद मिलती है और आपको इससे किसी तरह की समस्या भी नहीं होती है तो दोस्तो यह थी छोटी सी जानकारी उमीद करते हैं आपको पसंद आई होगी यदि यह जानकार्य आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और वैल आइकन को भी दवाईए ताक कि इसी तरह के वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुंच सके